आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि Net Nahi Chal Raha Hai, आपके फ़ोन में नेट काम नहीं कर रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, आइए जान लेते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करिए। उसके बाद आपको मिलेगा SIM card and mobile network या फिर SIM card and mobile data, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा डेटा सिम। अब जिस सिम में आपका नेट रिचार्ज है उस सिम को सेलेक्ट करिए। कई बार यहाँ पर गलत सिम सेलेक्ट हो जाती है, तो जैसे कि हमारी वोडाफोन के सिम में नेट रिचार्ज है तो सिम 1 में वोडाफोन की सिम है, तो डेटा सिम में हम सिम 1 को सेलेक्ट कर लेंगे। तो कई बार आपको अपने फ़ोन में इस वजह से ये प्रॉब्लम आ जाती है। और ये चेक करने के बाद अब जिस सिम का नेट आप यूज़ करते हैं उस सिम पे क्लिक करिए। तो जैसे कि हम वोडाफोन की सिम को सेलेक्ट करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आपको कुछ सेटिंग्स यहाँ पर करनी होगी। तो जैसे कि सबसे नीचे स्क्रॉल करके आपको मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम्स यानी कि APN, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऊपर 3 डॉट का ऑप्शन आएगा, क्लिक करके रीसेट का एक ऑप्शन आएगा, या फिर नीचे आपको मिलेगा रीसेट या फिर रीसेट टू डिफ़ॉल्ट, इस पर क्लिक करिए। थोड़ा सा वेट करिए, डिफ़ॉल्ट APN settings आपकी सेट हो जाएगी ये करने से। उसके बाद बैक आइए। उसके बाद आपको मिलेगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप या फिर नेटवर्क मोड, इस ऑप्शन पे क्लिक करिए। यहाँ पर अगर आपका 2G select है या फिर 3G select है तो प्रेफर LTE या फिर 4G का एक ऑप्शन आएगा, तो सबसे ऊपर जो ऑप्शन आएगा उसे सेलेक्ट करिए। उसके बाद बैक आइए, फिर से बैक आइए और यहाँ पर अपने फ़ोन में आप एक ऑप्शन को सर्च करिए, सर्च सेटिंग्स पे क्लिक करिए। उसके बाद सर्च करिए रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स के नाम से। अगर ये सर्च करने पर कुछ ऑप्शन नहीं आएंगे तो रीसेट टाइप करने के बाद ऑप्शन आएगा reset wifi mobile network and Bluetooth, इस पे आप क्लिक करिए। जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर select SIM card to reset, यहाँ पर जिस सिम में आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, जिस सिम का नेट वर्क नहीं कर रहा है उस सिम को सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद नीचे आपको मिलेगा रीसेट सेटिंग्स, इस पर क्लिक करके अपने फ़ोन का स्क्रीन लॉक एंटर करके आपके फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट होगी। ये करने से कोई आपके फ़ोन का डेटा डिलीट नहीं होगा, बस आपकी वाईफाई, मोबाइल डेटा और ब्लूटूथ की सेटिंग्स रीसेट होगी। तो इस प्रोसेस को आप ज़रूर से करिए। हमने पहले से कर लिया है तो बैक आएंगे। तो नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करने के बाद अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए।
और अपने फ़ोन को बंद करके चालू करने के बाद आपके फ़ोन में इंटरनेट काम करने लग जाएगा, यानी कि इंटरनेट चलने लग जाएगा। तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।